बिल्कुल सकारात्मक दोनों तरफ से रवैया नजर आ रहा है।
हमारी तरफ से नहीं, अब सरकार को तय।
देखिए, भले ही हम इसको कहें कि ये चौथी बैठक है, लेकिन ये मानना पड़ेगा कि पहली दो जो बैठकें थी वो एक तरीके से उसमें कुछ नहीं निकला था। तीसरी बैठक में कहीं ना कहीं सरकार की तरफ से जो पेशकश की गई थी, तीन की बजाय एक तारीख को हुई, फिर किसान संगठनों के नेता वहां पर पहुंचे, उसके बाद ये उसी का नतीजा है कि चौथी बैठक में उसी को आगे लेकर चले। तो सरकार का रुख जैसा आप बता रहे कि थोड़ा नर्म पड़ता हुआ नजर आ रहा है, तो उसमें क्या उम्मीदें लगाई जाए?
देखिए, बिल्कुल सरकार जो है वो चाहती तो है कि आंदोलन खत्म हो, लेकिन इन कानूनों को तो वो वापस नहीं करने वाली है। अगर किसी तरीके से कोई लिखित आश्वासन एमएसपी को लेकर है, सरकार ये बात कहती रही है, एमएसपी जो है वो थी, है और आगे भी रहेगी, इसको लेकर किसी किसान के मन में कोई संशय नहीं होना चाहिए। ये बात खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई बार कह चुके हैं और उन्होंने वाराणसी से भी यही बात कही थी कि एमएसपी को लेकर किसी भी तरीके का किसी के मन में कोई सवाल नहीं उठना चाहिए। कुछ लोग उन किसानों को भड़का रहे हैं। उन्होंने ये कहा था ये तीनों बिल उस तरीके से जो है स्वच्छ है जिस तरीके से गंगा का जल है वैसा ही निर्मल है ये तीनों बिल, उन्होंने ये भी कहा था।
हम्म
लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अगर बातचीत हो रही है तो बातचीत के जरिए ही अगर कोई भी डेडलॉक है उसको समाप्त किया जा सकता है।
जी
और एक और चीज मैं आपको बताऊं, जब नेगोशिएशन टेबल पे बैठते हैं ना नवजोत, तो एक कदम आपको आगे बढ़ना होता है, दूसरा कदम जो है सामने वाले को पीछे जाना होता है। और विश्वास, जब तक विश्वास नहीं होता है तब तक जो है किसी भी तरीके के बातचीत का जो है वो नतीजा नहीं निकलता है।
हिमांशु, अब इसको
ये जरूर कह सकते हैं कि दोनों तरफ जो है विश्वास बढ़ रहा है और जब विश्वास बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं हल निकालने की कोशिश जो है सरकार उस पर लगी हुई है।
यही यही बात यही बात विश्वास बढ़ रहा है, जिसका ये नतीजा है। सरकार ने मांगा कि आप पॉइंट टू पॉइंट लिखकर दीजिए, किसानों ने उसी को एक ड्राफ्ट के जरिए लिखकर अब आगे दिया, विश्वास बढ़ रहा है।
और आप देखिए लगातार मीटिंगों के दौर सरकार की तरफ से भी जारी है।
लेकिन यहां पर हिमांशु, बार बार प्रधानमंत्री ये बात कह रहे हैं कि ये जो बिल है, तीनों बिल है, ये किसानों के फायदे के लिए है। किसानों का ये कहना है कि अगर फायदे के लिए है तो लिखित में ये दिया जाए कि एमएसपी को नहीं हटाया जाएगा, मंडीकरण को लेकर लिखित आश्वासन चाहते हैं। दो तीन ऐसे पॉइंट्स हैं जिसको लेकर आज ड्राफ्ट में भी इसका जिक्र किया गया है, क्या इस पर भी गौर हो रहा है कहीं?
देखिए, बिल्कुल इस बिल के अंदर यह है कि मंडी एक्ट को समाप्त नहीं किया जाने आ, किया जा रहा है। एमएसपी को लेकर सरकार की तरफ से लगातार बयान दिए जा रहे हैं। एमएसपी जो है वो किसी संसद से पास कानून के जरिए जो है वो लागू नहीं होती है, वो एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है और वो जब भी एमएसपी बढ़ाई जाती है तो उसको कैबिनेट से अप्रूवल चाहिए होता है। तो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है, उसके लिए संसद में जाने की सरकार को जरूरत नहीं पड़ेगी। एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर हो सकता है कि एमएसपी जो है वो जारी रहेगी मंडी में भी और मंडी के बाहर भी।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।